डाउट्नेंट पे कीजिये अपने सारे गवर्मेट ईक्जामसी त्यारी, सीखे न्यू टिप्षिंट ट्रिक्स और सफाये करे अपने सारे मैच्जवाइट्स का डाउलोड कीजिये डाउट्नेट अप बी या फिर वाच्ट आप कीजिये अपने डाउट्स 8444 पर हलो दोस्तों यहाँ प्रेश्टन में दे रखा है कि सरल करना है 0.96 की गात 3 माइनस 0.1 की गात 3 बटे 0.96 का वर्ग प्लस 0.096 प्लस 0.1 का वर्ग देखें यहाँ पे मुझे इस संख्या को हल करना है और इसको हल करने के बाद मुझे देखना है कि कौन से option से match कर रही है तो देखें सबसे पहले मैं इसको लिख लेता हूँ तो यह लिखा हुआ है 0.096 का cube minus 0.096 का cube बटे 0.096 का वर्ग plus 0.096 plus 0.096 का वर्ग देखें इसको प्रस्ण को देखते ही मुझे यह लग रहा है कि मैं सर्वसमीका मैंने आपको बताई थी उन सर्वसमीका मैं से कोई एक लग रही है यानि कि अंस में मुझे क्या दिख रहा है कि यहाँ पे a cube minus b cube जैसा कुछ लिखा हुआ है तो a cube minus b cube बराबर अगर मैं देखूँ यह क्या होता था तो लिखते थे हम a minus b गुणे a square plus b square plus a b ठीक है देखें यह होता था और हर में मैं देखता था देखता हूँ यहाँ पे तो यहाँ पर a बराबर अगर मैं आप से कहूं कि a बराबर मैं क्या लिख लेता हूं 0.096 और b बराबर 0.096 तो क्या मैं a b अगर लिखूं तो यह कितना आ जाएगा 0.096 गुणे 0.096 मिलना चाहिए अगर यह होगा तो मेरा प्रश्ण बहुत ही असानी सा जाएगा तो a b मेरा कितना आ रहा है 0.096 ठीक है देखिए यहाँ से यह नहीं कि मैं प्रश्ण को लिख सकता हूं कि यह प्रश्ण मेरा कैसा लिखा हुआ है a q minus b cube बटे यह कितना है a square plus a b plus b square इस तरीके से लिखा हुआ है तो मुझे यह बताए यह a q plus a q minus b q कितना होता है a minus b बटे a square plus b square plus a b तो इसको हम लिख लेते हैं तो यह जाएगा a minus b गुणे a square plus b square plus a b और हर में कितना है a square plus a b plus b square a square plus b square पहले लिख लेता हूं प्लस a b ठीक है तो देखिए यहां पे अंस और हर में तो समान जंख आए हैं ये तो ये इससे a square plus b square plus a b से ये दोनों cancel out हो जाएंगे तो यहां से मैं कहसबता हूँ कि इसको मैंने जब सरल किया तो ये कितना a minus b तो a की value कितनी थी a की value थी 0 दो समलो 9 6 और b की value कितनी थी 0 दो समलो 1 ठीक है ये values दे रखे थी हमने मान लिया था देखे तो यहां पे ये मेरा answer कितना आ जाएगा बताएगे तो ये आ जाएगा 0 दो समलो 8 6 0 समलो 8 6 मेरा answer हो जाएगा देखे कौन से option में दे रखा है तो option number C तो देखे इस तरीके के कभी भी आपको प्रश्न दिया हो जो आपको सरल करने हो तो आप सबसे पहले ये देखे कि कौन सी सर्वस हम ही काया लग सकते हैं जैसे कि हमने a plus b का whole square बढ़ा था a minus a minus b का whole square बढ़ा था a q plus b q मैंने हमने पढ़ रखा है a q minus b q तो उस तरही के से प्रश्न को हम बहुत ही आसानी से हल कर सकते हैं थैंक यू डाउट्रेंट पे किजिए अपने सारे government exams की त्यारी सीखे न्यू टिप्स और सफाय करे अपने सारे match doubts का डाउट्लोड कीजिए अपने doubts आप अभी है फिर whatsapp कीजिए अपने doubts 8 400 400 400 पर